दोस्तों, आज हम देखेंगे India post payment bank debit card की लिमिट एंड चार्जेस के बारे में। दोस्तों, India post payment bank की तरफ से virtual debit card मिलता है, जो कि रुपे क्लासिक कार्ड है। बैंक की तरफ से कोई भी फिजिकल debit card इशू नहीं होता है, सिर्फ virtual debit card मिलता है। दोस्तों, ये virtual debit card सभी ऑनलाइन मर्चेंट साइट में एक्सेप्ट होता है, इसलिए आप सभी ऑनलाइन पेमेंट इस कार्ड के थ्रू कर सकते हैं। एंड इस virtual debit card के थ्रू सभी रिचार्ज एंड बिल पेमेंट भी कर सकते हैं। अगर कोई साइट में रुपे कार्ड का कैशबैक और डिस्काउंट ऑफर होगा तो ये रुपे कार्ड को यूज़ करके आप उस ऑफर को यूज़ कर सकते हो। अब जानते हैं इस कार्ड की लिमिट एंड चार्जेस के बारे में। दोस्तों, India post payment bank virtual debit card की डेली online limit पचास हज़ार रुपये है, यानी डेली पचास हज़ार रुपये तक कोई भी ऑनलाइन पेमेंट इस कार्ड के थ्रू कर सकते हैं। दोस्तों, क्योंकि एक virtual debit card है इसलिए इस कार्ड की कोई भी एटीएम लिमिट नहीं है। अब जानते हैं इस debit card की चार्जेस के बारे में। दोस्तों, India post payment bank virtual debit card की इशू चार्जेस पच्चीस रुपये हैं एंड ये चार्जेस जीएसटी मिला के है, अठारह परसेंट जीएसटी मिला के टोटल चार्ज पच्चीस रुपये हैं। जब आप India post payment bank mobile banking app के थ्रू कार्ड को एक्टिवेट करेंगे उसके बाद ये चार्जेस आपके अकाउंट से डेबिट होगा। Then अभी इस debit card की कोई भी एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस नहीं है, लेकिन 15 जुलाई 2022 से इस debit card की एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस पच्चीस रुपये होगा। सभी नए एंड पुराने अकाउंट पे India post payment bank virtual debit card का एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस लगेगा एंड ये चार्जेस को हर साल आपको देना होगा। तो दोस्तों, ये रहा India post payment bank virtual debit card की लिमिट एंड चार्जेस के बारे में। एंड ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.